हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सबसे बेस्ट और बढ़िया क्वालिटी एवं वैरायटी सफ़ेद और कटीले बैंगनों के बारे में कि आप अपने घर पर सफ़ेद और कटीले बैंगन की ग्रो कैसे करें और सफ़ेद बैंगन है वो ढेर सारे फल अपने प्लांट से कैसे पाएँ, जो कि हमारे शरीर के लिए काफ़ी लाभदायक होते हैं और प्रोटीन वसा जैसी चीज़ों की पूर्ति करते रहते हैं। अपने घर पर ऑर्गेनिक सब्ज़ी उगाने के लिए इन फर्टिलाइज़रों का अवश्य इस्तेमाल करें, तभी आपका जो प्लांट है वो ढेर सारे फलों से भरा रहेगा। और यदि गाइस आपने भी अपने घर पर किसी पॉट या ज़मीन में या बगीचे में कंटेनर में बैंगन प्लांट उगाए हुए हैं और इन पर फल फूल नहीं बन पा रहे हैं सर्दियों के मौसम में, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसा बेस्ट फर्टिलाइज़र भी बनाकर दिखाने वाली हूँ, जो कि हमारे सफ़ेद और कटीले बैंगनों में ढेर सारे फल लाने का बैंगन प्लांट पर काम करने लगेगा। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना ध्यानपूर्वक, ताकि आपको अपने बैंगन प्लांट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो जैसा कि गाइस आप सामने देख ही पा रहे होंगे कि मेरा जो बैंगन का प्लांट है वो ढेर सारे फलों से भरा हुआ है और इसकी जो ग्रोथ है वो भी अच्छी तरीके से चल पा रही है। और मैं इस पर आगे वीडियो में फर्टिलाइज़र भी बनाकर दिखाने वाली हूँ, जो कि मैं अपने प्लांट पर इसी कटीले और सफ़ेद बैंगन के प्लांट पर फर्टिलाइज़रों का इस्तेमाल करती रहती हूँ। तभी आपको इस वीडियो में फर्टिलाइज़र बनाकर दिखाऊँगी। और गैस आप सामने देख ही रहे होंगे कि मेरा जो बैंगन प्लांट है उसकी ग्रोथ चलने के साथ साथ ढेर सारे फल और फ्लावर्स बने हुए हैं और ये काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रीन एवं हेल्थी भी बना हुआ है, जो कि सर्दियों में अक्सर कर पौधे की ग्रोथ रुक जाती है और वो भी अच्छी तरीके से चल पा रही है इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करने से। और गाइस हमें अक्सर कर एक ये भी ध्यान रखना है कि अपने पौधे की सर्दियों में 10 से 15 दिन के बीच बीच में नराई गुड़ाई अवश्य करते रहना चाहिए, ताकि हमारे पौधे की जो रूट्स होती हैं उनकी सॉइल की गुड़ाई हो जाने से पौधे की जो रूट्स होती हैं वो भी फैलने लगती हैं और प्लांट भी मजबूत बना रहता है। और गाइस हमें अपने पौधे में वाटरिंग नहीं करनी है, चाहे तो आप महीने में या 20 दिन के लगभग में उतनी वाटरिंग कर सकते हैं जितनी कि हमारे पौधे में सॉइल में नमी बना सके। और गाइस एक अक्सर कर ये भी होता है कि हमारे पौधे में सर्दियों के मौसम में वाटरिंग की ज़रूरत नहीं होती है, नमी खुद ब खुद बनी रहती है, तो हमें वाटरिंग का एक अवश्य ध्यान रखना है। तो चलिए गाइस अब बात कर लेते हैं अपने पौधे की गुड़ाई के बारे में कि गुड़ाई कैसे करनी है, जो कि आप देख पा रहे होंगे कि मेरे जो बैंगन प्लांट हैं उनकी जो सॉइल है वो अच्छी तरीके से ठोस बनी हुई है और मज़बूत है तो हमारे पौधे की जो ग्रोथ है वो भी रुक सकती है। तो गाइस मैंने यहाँ पर खुरपी की सहायता से इस प्रकार गुड़ाई की है कि हमारे पौधे की जो रूट्स होती हैं वो भी ना कट जाएँ, क्योंकि पौधे की यदि रूट्स कट गई या नज़दीकी गुड़ाई करने से भी रूट्स कट जाती हैं तो हमें नज़दीकी भी गुड़ाई नहीं करनी है। गाइस दूर दूर तक गुड़ाई करने के बाद हमारे पौधे की जो सॉइल होती है वो भुरभुरी बन जाती है और हमें गुड़ाई भी एक से डेढ़ इंच की गहराई में कर लेनी है और ना ही तो ज़्यादा ऊपर गुड़ाई करनी है और ना ही ज़्यादा गहराई में गुड़ाई करनी है। तो गैस मैंने गुड़ाई करके भी हाथ की सहायता से मिट्टी को एकत्रित करके भी रेडी कर दिया है, जो कि मेरी गुड़ाई अच्छी प्रकार से हो चुकी है। तो गैस मैंने यहाँ पर मूंगफली का प्रयोग किया हुआ है और यहाँ पर आठ से दस मूंगफली का इस्तेमाल किया हुआ है, जो कि मैं एक प्लांट के लिए फर्टिलाइज़र बनाकर दिखाने वाली हूँ। और गाइस मैं यहाँ पर मूंगफली के सिर्फ़ छिलकों का ही इस्तेमाल करूँगी, जो कि आप देख पा रहे होंगे कि मैंने मूंगफली के छिलके और जो मन्ने थे दाने, उनको अलग करके भी रेडी कर लिया है। और ऐसे ही करके हमें सभी मूंगफलियों के छिलकों को निकाल लेना है, जो कि गाइस आगे वीडियो में मैं दिखाने वाली हूँ फर्टिलाइज़र बना करके। तो आप वीडियो को प्लीज़ ध्यान से देखते रहिए ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो गाइस मेरे यहाँ पर छिलके हैं, वो अच्छी प्रकार से मूंगफली से अलग हो चुके हैं, यानी दाने थे वो अलग कर दिए हैं और इनको लेकर हमें पानी में डाल देना है। जो कि गाइस आप देख रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर एक लोटा लिया हुआ है और इस लोटे में लगभग पानी मैंने आध लीटर इस्तेमाल किया हुआ है और इस मूंगफली के छिलकों को लेकर हमें इस पानी में डाल देना है और कम से कम 24 घंटे के लिए रख देना है ताकि हमारा जो फर्टिलाइज़र है वो अच्छी तरीके से मूंगफली के छिलके हैं वो घुल करके तैयार हो जाए। तो गैस मैंने यहाँ पर मूंगफली के छिलकों को डाल करके भी रेडी कर दिया है और हाथ की सहायता से इस प्रकार डुबो कर रेडी कर दिया है कि हमारे जो छिलके हैं वो ऊपर ना रह जाएँ और तल में दब जाएँ। तो गैस हमारे यहाँ पर 24 घंटे पूरे हो चुके हैं और फर्टिलाइज़र भी बन करके रेडी हो चुका है। तो गैस हमने अपने पौधे की गुड़ाई करके रेडी की थी तो उसके बाद अपने जो फर्टिलाइज़र है उसको लेकर अब अपने पौधे की रूट्सों में डाल देना है। दोस्तों, यदि एक बार ऐसा काम कर लेंगे तो आपका जो बैंगन का प्लांट है वो ढेर सारे फल फूलों से भरा रहेगा और सर्दियों के मौसम में कभी भी फलों की कमी नहीं पड़ेगी। और गाय सफ़ेद और कटीले बैंगन में इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करने से होता क्या है कि जो मूंगफली है वो शरीर के लिए काफ़ी लाभदायक होती है, शरीर को स्वस्थ बनाए रखती हैं। तो इस सब्ज़ी का अवश्य इस्तेमाल करें अपने शरीर के लिए। तो गाइस फिर मिलते हैं। Thank you.